हाँ फ्रेंड्स <clears throat> Majumdar farm से आपका स्वागत है। तो सामने आपको दिख रहे हैं मुर्गी मर चुका है। इसका कुछ कारण है, रीज़न है, मैं आपको बताऊंगा अभी। काफ़ी कॉमन रीज़न है, ऐसा गलती बिल्कुल मत कीजिए। तो ऐसा गलती किया तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा फार्म का। यहाँ पे मुर्गी मरने का एक कारण है, एक छोटा सा एक आदमी मुर्गी पाल रहा था, उन्होंने बुलाया कि कैसे मर गए देखने के लिए। तो एकदम एक छोटा सा एक मुर्गी रखने वाला घर था जिसमें तीन मुर्गियाँ रहते थे और साथ में एक मुर्गा भी रहते थे। मुर्गा को कुछ दिन पहले कुछ चीज़ों ने मार दिया होगा। तो ये मुर्गी में क्या हो गया, उसमें तीन मुर्गी और तीनों हर रोज़ तीन तीन अंडा देते थे। एक दिन फट से क्या हो गया कि आ, कोई उसको बाज़ार से बाज़ार से दो मुर्गे लाए। मुर्गे लाके उसको बोले कि ये रखने के लिए, जैसे दो दिन रखने के लिए, बाद में उसको लेके जाएगी। तो उन्होंने क्या किया, उस मुर्गी की घर में, छोटा सा घर में उन दोनों को रखा है। चलो कोई बात नहीं, उस दोनों को रख दिए। फिर दूसरे ही दिन एक मुर्गा थोड़ा बीमार हो गए। बाज़ार का मुर्गी मुर्गा बहुत ज़्यादा बीमार होता है और इसमें हमेशा बीमारी लगे रहते हैं, बाज़ार से लेने वाला जो भी मुर्गा मुर्गी है। तो वो लेने के बाद रखने के बाद वो मुर्गे में थोड़ा सा बीमारी आ गए, तो उसको थोड़े देर थोड़े देर में बहुत चल नहीं पा रहा था, तो उसको क्या काट दिए, चलो ठीक है। और साथ में दूसरा भी एक था कि फिर मर जाएगा क्या होगा, उसको भी लेके उसको काट दिए, चलो खाने के लिए उसको ले लिए। वो जो बीमारी इसमें लग गए, बस तुरंत ही इस फार्म में पूरा बीमारी लग गए। साथ में ये मुर्गियाँ एक दिन के अंदर सारे मर गए। तो आप कभी भी ऐसा बिल्कुल गलती मत कीजिए कि बाज़ार से मुर्गी लाके फार्म में डाल दिए, पूरा फार्म ख़त्म हो जाएगा। आप ऐसा बिल्कुल मत कीजिए गलती। फार्म से ला या बाज़ार से लाके कोई भी मुर्गी पाल नहीं सकते आप। <clears throat> और लाने के बाद बहुत सारा ट्रीटमेंट करना पड़ता है, इसलिए फार्म से मुर्गी मत लाइए, बाज़ार से मुर्गी मत लाइए। कभी मुर्गी लाना है तो फार्म से लाइए। फार्म जो वैक्सीनेशन किया हुआ रहता है, कोई बीमारी नहीं रहती। बाज़ार में क्या होता है, हर जगह के हर तरह का मुर्गियाँ आता है या फिर बतख आता है, तो इसलिए बीमारी उसमें लगे रहते हैं। तो गलती से भी ऐसे गलती मत कीजिए। ये हमारे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन था, हमने दे दिए। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हुए तो सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।